Welcome to Student Pedia. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Saint Xavier college Ranchi four year यहाँ पर जो रेगुलर कोर्सेज हैं उनके बारे में। application form फाइनली यहाँ पर आ गई है। परसों से स्टार्ट हो गया था, आज मैंने अपडेट दे दी थी। यहाँ पर जो है काफ़ी लोगों ने देख लिया होगा, काफ़ी लोगों को अगर अभी पता नहीं है तो बतला दो, चांसल पोर्टल से application form फिलअप कर सकते हैं। अब यहाँ पर application form fill up करते वक्त यहाँ पर काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि यहाँ पर जो है खुद पोर्टल सही से नहीं बनाया गया है। और दूसरी बात बतला दूँ, यहाँ पर फर्स्ट टाइम फोर ईयर के जो है बेसिस पे यहाँ पर लिया जा रहा है एडमिशन, इसलिए थोड़ा आपको चेंज देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर क्या हुआ है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी अगर आप देखें सही से तो आपको समझ में आएगा। न्यू एजुकेशन पॉलिसी में बोला गया है कि आपके एक मेजर सब्जेक्ट होते हैं, कुछ माइनर सब्जेक्ट होते हैं। तो यहाँ पर जो है सेंट ज़ेवियर कॉलेज रांची ने करा क्या, एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बेसिस पे ले रहे हैं, तो माइनर सब्जेक्ट जो है ये बाद में आपको ऑफर करेंगे, यानी सिलेक्शन होने के बाद हो सकता है आपको बोल दिया जाए माइनर सब्जेक्ट आप ले सकते हैं, ये ये आपके माइनर सब्जेक्ट है। जहाँ तक अभी पता चला है यही आप जो है बेस्ट यहाँ पर सॉल्यूशन है इसका कि अभी आपको मेजर सब्जेक्ट चूज़ करना है और उसका एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना है। अब यहाँ पर जब application form fill up करने जा रहे हैं तो काफ़ी लोग को जो है प्रॉब्लम आ रही है किसमें कि एक तो application form fill up नहीं हो रहा है, ठीक है, application form fill up नहीं हो रहा है तो इसका क्या रीज़न है। तो देखिए यहाँ पर एप्लीकेशन अगर आपका यहाँ पर फिलअप नहीं हो रहा है तो इसका रीज़न है कि आप एलिजिबल नहीं हैं। आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक कीजिए। सबसे पहले जो है आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक करेंगे, जो कि वीडियो बनी हुई है उस पर, तो आप देखेंगे यहाँ पर फिफ्टी एबव चाहिए परसेंट, तो जिनके फिफ्टी परसेंट कम है यहाँ पर मार्क्स वो तो फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगे। कुछ सब्जेक्ट में फोर्टी फाइव अगर रहता है तो आप एलिजिबल हैं, तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक कर लीजिएगा। अब यहाँ पर जो है कुछ application form में डायरेक्टली कोर्स के नाम नहीं आ रहे। जैसे आप बीकॉम का फॉर्म फिलअप करेंगे, बीकॉम ऑनर्स का फॉर्म फिलअप करते हैं तो यहाँ पर क्या आ रहा है, तो यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर कॉमर्स और मैनेजमेंट देखने को मिलेगा। कॉमर्स एंड मैनेजमेंट, उसमें भी जो है काफ़ी लोग देखेंगे प्रॉब्लम आ रही थी कि उसके आगे प्रोसीड नहीं हो पा रहा है। तो आप देखेंगे जब यहाँ पर ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा सब्जेक्ट वगैरह चूज़ करने के बाद, तो यहाँ पर नीचे सेक्शन में जो है यहाँ पर कॉमर्स करके होगा, कॉमर्स और जो है आपका यहाँ पर मेंशन होगा कॉमर्स एंड मैनेजमेंट, तो उस पर आप जब तक क्लिक नहीं करेंगे आगे वो प्रोसीड नहीं होने वाला है। अदर कोर्सेज में भी सेम है, अगर आप क्लिक नहीं करते नीचे में तो यहाँ पर जो है प्रोसीड नहीं होगा, उसके बाद ही आपको जाकर पेमेंट करनी है। अब यहाँ पर तीसरी इशू आ रही है पेमेंट की, तो देखिए चांसल पोर्टल में हमेशा से पेमेंट की इशू रही है। यहाँ पर जो है मल्टीपल टाइम पेमेंट आपको करना होता है और यहाँ पर कई बार पैसे दो बार कट जाते हैं, तीन बार कट जाते हैं। तो सबसे बेस्ट क्या है, लगातार पेमेंट ना करें। एक बार पैसे कट गए, वेट करें, स्टेटस क्या शो करता है, कुछ घंटों बाद यहाँ पर हो सकता है स्टेटस यहाँ पर जो है आ जाए कि पेड आपने यहाँ पैसे पे, पेड कर दिए हैं, या कुछ देर के बाद स्टेटस यहाँ पर शो करे कि आपका अनपेड है और पैसे जो है आपके अकाउंट्स में अपडेट कर दिए जाएंगे। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है पैसे लगातार पेमेंट नहीं करने, फंस रहा है रुक जाइए, कुछ देर के बाद कीजिएगा पेमेंट, एक घंटे बाद, दो घंटे या रात में कर लीजिए पेमेंट, या एक दिन के बाद कीजिए। यहाँ पर हड़बड़ा कर ज़्यादा पेमेंट मत कीजिएगा, पैसे कई लोगों के फंसे हैं, हेल्पलाइन नंबर दी जाती है वहाँ पर, और जो है कई लोगों की हेल्प करते हैं, कई लोगों की नहीं भी करते।
और यहाँ पर जो है आपको बतला दूँ, एंट्रेंस एग्जामिनेशन लिया जाएगा आपका जो मेन सब्जेक्ट है उसका। यहाँ पर जो भी सब्जेक्ट मेंशन आपको देखने को मिल रहे हैं उसका जो है यहाँ पर जो है आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन देखने को मिलेगा। और जो है कौन-कौन सा सब्जेक्ट है तो नोटिस जो आई थी वो आप देखिए, वहाँ पर एप्लीकेशन की नोटिस जो आई थी उसको अगर आप देखते हैं तो आपको अच्छे से समझ में आ जाने वाला है कि यहाँ पर जो है कौन-कौन से कोर्सेस अवेलेबल हैं B A, B S C, B com में। सबका एंट्रेंस एग्जामिनेशन होगा। कुछ अगर एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं होता जिसमें एप्लीकेशन कम फॉर्म आती है, जैसे लास्ट बार हुआ था हिंदी का जो है एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं लिए थे, स्टैटिस्टिक्स का एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं लिए थे, तो उनका जो है मार्क्स के बेसिस में हो गया था सिलेक्शन। सोशोलॉजी का एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं लिए थे तो उनके मार्क्स के बेसिस में हो गया था सिलेक्शन। पर यहाँ पर मोस्ट ऑफ सब्जेक्ट जिसमें ज़्यादा आते हैं यहाँ पर जो है application form, उसमें एंट्रेंस एग्जामिनेशन आपके होंगे, तो आप जो है application form यहाँ पर अप्लाई कर दीजिए। लास्ट डेट की बात करें तो अभी लास्ट डेट यहाँ पर अपडेट नहीं हुई है, चेंजेस होंगे डेट में, पर यहाँ पर मान कर चले जुलाई से ज़्यादा यहाँ पर एक्सटेंड नहीं होगा। अगस्त में सेशन स्टार्ट करना है, अगस्त में सेशन स्टार्ट हो जाती है तो यहाँ पर जो है मोस्ट पब्लिश सब आपका जुलाई में ही होगा। तो जल्दी से application form कीजिए, फिलअप कीजिए और तैयारी स्टार्ट कीजिए। यहाँ पर तैयारी करेंगे तभी एंट्रेंस एग्जामिनेशन निकलेगा। और जो है ऑप्शन हमेशा रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर वोकेशनल कोर्सेज में मैंने देखा कई लोगों का एडमिशन नहीं हुआ है और जो है कोई ऑप्शन नहीं था उनके पास। तो अभी जो है उनको कहूँगा अगर वीडियो देख रहे हैं तो जनरल कोर्सेज में कम से कम अप्लाई कीजिए, यहाँ पर रेगुलर कोर्सेज में अप्लाई कीजिए। क्या होगा यहाँ पर जो है अगर वोकेशनल कोर्सेज में आप नहीं लेते, जॉब जो है कहीं आपको अभी आज के टाइम पे ज़्यादा प्लेसमेंट देखने को नहीं मिलती, रेगुलर हो या यहाँ पर वोकेशनल, उसके बाद आप कोई स्पेशलाइज कोर्स कर लीजिएगा उसी सब्जेक्ट में, तो चांसेस आपके हो जाएंगे। देखिए यहाँ पर जो है अभी जिस हिसाब से अनएम्प्लॉयमेंट चल रही है, काफ़ी लोग बात करते हैं प्लेसमेंट की, तो यहाँ पर प्लेसमेंट बहुत कम हो रहा है। कोई भी कोर्सेज यहाँ पर आप देखें उसमें प्लेसमेंट नहीं है। यहाँ पर पीएचडी रिसर्च स्कॉलर जो है वो उनका यहाँ पर प्लेसमेंट नहीं हो पा रहा, तो आप अंदाज़ा लगा ही सकते हैं। छोटी मोटी नौकरी हमेशा मिलती है, वो आपको मिल जाएगी अगर आप कोई भी कोर्स से आप रहते हैं तो। और आपको अगर अच्छा चाहिए अपने फील्ड में टॉप में रहिए हमेशा, यानी टॉप में कैसे, टॉप स्कोरर रहिए, टॉप हमेशा रहिए, एक्टिव रहिए, बिल्कुल आपको आपकी फील्ड में जॉब मिल जाएगी, चाहे आप कोई भी रेगुलर कोर्सेज हो या वोकेशनल कोर्सेज हो। Thanks for watching, best of luck.